फाइनली दोस्तों, Bihar BEd Counselling 2021 को लेकर फर्स्ट राउंड एडमिशन होने के बाद भी आधी सीटें खाली रह गई। यहाँ पर देखेंगे तो अठारह अभ्यर्थियों ने आंशिक शुल्क का भुगतान किया है, जबकि तीन हज़ार चार सौ अट्ठासी अभ्यर्थी मात्र अपना एडमिशन कन्फर्म करवाए हैं। मतलब पंद्रह हज़ार अभ्यर्थी जो पेमेंट किए हैं, आंशिक शुल्क भुगतान किए हैं, उन्होंने अपना एडमिशन कन्फर्म नहीं करवाया है। अब ऐसे सभी अभ्यर्थी को स्पॉट राउंड में ही जाने का मौका मिलेगा, सेकेंड राउंड से बाहर कर दिया गया है। इसके अलावे जो अभ्यर्थी अपना पेमेंट भुगतान नहीं किए हैं उनको भी स्पॉट राउंड में ही जाने का मौका मिलेगा। इसके अलावे जिन अभ्यर्थियों को कोई कॉलेज अलॉट नहीं होता है अंतिम राउंड तक, उनको भी स्पॉट राउंड में जाने का मौका मिलेगा। तो जैसा कि आप सभी अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं, बीएड नामांकन फर्स्ट मेरिट लिस्ट के बाद आधी सीटें खाली, छत्तीस हज़ार आठ सौ में से अठारह हज़ार चार सौ उनचालीस अभ्यर्थियों ने आंशिक शुल्क का भुगतान किया है और अपना कॉलेज कंफर्म करवाए हैं और इसकी अंतिम तिथि 25 सितंबर 2021 तक निर्धारित थी, जिनमें से तीन हज़ार चार सौ अट्ठासी अभ्यर्थियों ने ही मात्र कॉलेज अप्रूव किया है। इसके बाद जो सबसे बड़ी बात है, आप यहाँ पर देखेंगे, जिन अभ्यर्थियों ने पेमेंट कर दिया है उन्हें 29 सितंबर तक डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाना है और एडमिशन कंफर्म करवाना है। जिन्होंने पेमेंट कर दिया है और कॉलेज कंफर्म कर लिए हैं उन्हें 29 सितंबर तक अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाना है और नामांकन लेना है। इसके बाद अगर वो नामांकन नहीं लेते हैं तो वो सीधे स्पॉट राउंड में चले जाएंगे। तो निर्धारित तिथि तक में ऐसे अभ्यर्थी को नामांकन लेना जरूरी है। उसके बाद जिन अभ्यर्थियों ने मेरिट लिस्ट में पेमेंट नहीं किया है, अगर आपको कॉलेज अलॉट हो गया है और आपने पेमेंट नहीं किया है तो अब आपको स्पॉट राउंड में ही मौका मिलेगा, सेकेंड लिस्ट से आपको बाहर कर दिया गया है। इसके बाद यहाँ पर देखिए, इन अभ्यर्थियों को अब सेकेंड लिस्ट में नाम जो है जारी नहीं किया जाएगा। सीईटी बीएड उत्तीर्ण करीब जो है तिहत्तर हज़ार एक सौ छप्पन छात्र छात्राओं ने नामांकन के लिए रजिस्ट्रेशन कराया था। तो मतलब बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थी हैं जो बड़ी संख्या में अपना एडमिशन कंफर्म नहीं करवाए हैं। अब इनको जो है स्पॉट राउंड में मौका मिलेगा अगर 29 तक अपना एडमिशन और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं करवाते हैं तो। और जिन अभ्यर्थियों को कॉलेज अभी तक अलॉट ही नहीं हुआ है उनको अब सेकेंड राउंड में मौका मिलेगा, और जिनको अलॉट हो गया है तो उनको अब यहाँ पर सेकेंड राउंड से बाहर कर दिया गया है। तो ऐसे में चांस बनता है जिसका भी कम नंबर है, बहुत ही कम नंबर है, सत्तर है, पचहत्तर है, पैंसठ है, उनको भी अब सेकेंड राउंड में मौका मिलेगा, क्योंकि अठारह हज़ार अभ्यर्थी अब बाहर हो जाएंगे। मात्र इतना ही अभ्यर्थी सीट कंफर्म कराए हैं, तो इसका मतलब पंद्रह हज़ार तो ऐसे ही बाहर हो गया। जो पंद्रह हज़ार बाहर हो गया अब ये सेकेंड लिस्ट में नहीं आएंगे, और जो पंद्रह हज़ार बाहर हुए हैं इन सब का मार्क्स जो है हाईएस्ट मार्क रहा होगा।
तभी जो है इसको फर्स्ट राउंड में कॉलेज अलॉट हुआ है और सेकेंड राउंड में अब उन अभ्यर्थी को मौका मिलेगा जो इनके नीचे हैं, मतलब जिसका मार्क्स बिल्कुल कम है। तो ऐसे अब जो है आप सभी को थोड़ा इंतजार करना है और सेकेंड राउंड में जिनको कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है उनको निश्चित रूप से अलॉट होगा, क्योंकि बड़ी संख्या में स्टूडेंट बाहर जा रहे हैं। अब दोस्तों बात कर लेते हैं फर्स्ट राउंड के बाद सेकेंड राउंड कब से स्टार्ट हो रही है। तो जिन अभ्यर्थी को फर्स्ट राउंड में कॉलेज अलॉट हुआ उनको कॉलेज कंफर्म करना और पेमेंट करने की अंतिम तिथि 25 सितंबर तक थी। इसके बाद ऐसे अभ्यर्थियों का काउंसलिंग 22 से लेकर 29 सितंबर 2021 तक होनी थी। अब यहाँ पर सेकेंड राउंड का काउंसलिंग देखेंगे तो जो भी वैकेंसी बच जाती है, जो भी सीटें बच जाती है, 1 अक्टूबर 2021 को प्रकाशित किया जाएगा किस कॉलेज में किस कैटेगरी से कितनी सीटें खाली रह गई है। इसके बाद उन सीटों पर कॉलेज अलॉट किया जाएगा सेकेंड राउंड में जिस अभ्यर्थी को अभी तक कॉलेज नहीं मिला है। तो 4 अक्टूबर 2021 को कॉलेज डिस्प्ले किया जाएगा। इसके बाद जब आपको कॉलेज डिस्प्ले हो जाता है तो 5 से लेकर 9 अक्टूबर 2021 तक उस कॉलेज को कंफर्म करेंगे, अपना सीट कंफर्म करेंगे और 3000 रुपया आंशिक शुल्क भुगतान करना होगा। इसके बाद जिन अभ्यर्थी को कॉलेज अलॉट हो जाता है और अपना कॉलेज कंफर्म कर लेते हैं उनको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाना होगा और एडमिशन कंफर्म करवाना होगा 16 से लेकर 23 सितंबर 2021 तक। तो आगे जो भी अपडेट आती है हम आप सभी को इन्फॉर्म करते रहेंगे। तो हमारे साथ जुड़े रहिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। और भी कोई क्वेरीज है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा। मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।